हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Video Editing के बारे में कि कैसे आप अपने वीडियो को एक अच्छे इफ़ेक्टिव तरीके में आप edit कर सकते हैं। गाइज़ आप वैसे तो कोई भी गाइज़ वैसे तो आप कोई भी application आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे पावर डायरेक्टर हो गया, Kinemaster हो गया, कोई भी वीडियो मेकर application हो गया। बट गाइज़ आज हम बात करने वाले हैं Kinemaster application के बारे में, जिसका यूज़ करके आप अपने वीडियो को edit कर सकते हैं। तो चलिए इसको कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे ओपन करना है, कैसे इसको ऑपरेट करना है, आज सब कुछ हम लोग बात करने वाले हैं। तो देखिए मेरे मोबाइल में तो ये application पहले से इंस्टॉल है, बट आपको कैसे इसको ओपन करना है, तो सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में। मैं यहाँ पे दिखा दूँ, आपको जाना है प्ले स्टोर में और वहाँ पे सिंपली आपको टाइप करना है KineMaster, K I N E M A S T E R, KineMaster search पे क्लिक करना है। देखिए मेरे मोबाइल में पहले से पहले से इंस्टॉल है, तो यहाँ पे ओपन नाम का ऑप्शन आ रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं इजीली। मैं आपको दिखा दूँ, ब्रश में ओपन कर लेता हूँ अपना। देखिए यहाँ पे ओपन नाम का ऑप्शन आ रहा है, तो इसको हम सिंपली ओपन कर लेते हैं। देखिए मैंने ओपन कर लिया यहीं से। देखिए मैंने अपना साथ जितना सारा मेरा प्रोजेक्ट है मोस्टली मैं इसी से मैं क्रिएट करता हूँ, या फिर लैपटॉप में करता हूँ फिल्मोरा से। लैपटॉप में करना है तो उसके लिए अलग सॉफ्टवेयर है, अब मोबाइल में करना है इसके लिए अलग सॉफ्टवेयर है। आप यहाँ भी मैंने बताया आपसे कोई भी application आप यूज़ कर सकते हैं। आइए कैसे इसमें ओपन करना है, कैसे इसमें वीडियो को export, import, cut, copy, paste, image, text कैसे आपको इंसर्ट करना है, आपको मैं बनाऊंगा ये वीडियो पार्ट वाइज, क्योंकि इसमें इतने सारे फीचर्स हैं गाइज, सबको एक वीडियो में लेना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो आइए सबसे पहले हम बताएंगे कि किसी वीडियो को जब बनाते हैं, आप क्रिएट करते हैं, तो उसमें कुछ अननेसेसरी स्टार्टिंग में या बीच में या लास्ट में कुछ वीडियो क्लिप आ जाते हैं जिसको आपको cut करना होता है। तो आइए, तो सबसे पहले आपको कहाँ पे क्लिक करना है, देखिए प्लस नाम के सिंबल पे दिख रहे हैं यहाँ पे, आपको प्लस पे क्लिक करना है। चलिए हम प्लस पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ से सेलेक्ट करना है रेशियो। रेशियो का मतलब सेंस क्या होता है गाइज, मैं आपको समझा दूँ। देखिए रेशियो का मतलब क्या है कि one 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 nine sixteen या सिक्सटीन नाइन। यदि आप अपने किसी मोबाइल को, किसी वीडियो को आप शूट कर रहे हैं पोर्ट्रेट में, पोर्ट्रेट में तो कौन सा आप करेंगे सेलेक्ट, नाइनटीन सिक्सटीन का। यदि आप किसी वीडियो को आप शूट कर रहे हैं लैंडस्केप मोड में तो कौन सा सेलेक्ट करेंगे गाइज, सिक्सटीन नाइन का। तो आइए जो मेरा वीडियो है वो सिक्सटीन नाइन का है और यूट्यूब में मोस्टली वीडियोस इसी रेशियो में अपलोड किए जाते हैं। आइए इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं।
देखिए सेलेक्ट करने के बाद ये इसका पूरा इंटरफेस है, लेआउट है, कैसे से इसमें काम करना है। देखिए यहाँ पे मीडिया नाम का ऑप्शन मैं दिखा दूँ आपको। देखिए यहाँ पे मीडिया, आपको मीडिया पे क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। तो मीडिया में क्लिक करने के बाद आपको वो वीडियो इंसर्ट करना है, सेलेक्ट करना है जिसको आप edit करना चाहते हैं। आप इसमें बैकग्राउंड, यहाँ से आप मैं दिखा दूँ आपको, सॉरी, देखिए आप यहाँ से बैकग्राउंड भी सेलेक्ट कर सकते हैं। बैकग्राउंड की जो वीडियो है उसके पीछे आप कोई भी बैकग्राउंड आप लगा सकते हैं, चाहे वो कोई भी सिंपल कलर हो या फिर कोई पिक्चर्स हो। मैं ओपन करके आपको दिखाऊंगा, लेकिन पहले आपको मैं बता दूं कैसे आप किसी वीडियो क्लिप में cut split आप कर सकते हैं। तो आइए किसी वीडियो को हम करते हैं सेलेक्ट। देखिए मेरा एक कैमरा है, मेरा एक कैमरा, मैं कैमरे पे क्लिक करता हूँ और कैमरे में जो मैंने वीडियो शूट किया है, रिकॉर्ड किया है, मैं उसको ओपन करता हूँ। जैसे मान लीजिए मेरा पहला वाला वीडियो है, मैं इसी को ओपन करता हूँ। देख सकते हैं आप यहाँ पे। सो गाइस अब हम इसको एक बार प्ले करके देख लेते हैं, यहाँ से प्ले नाम के बटन से। देखिए इधर अच्छे से आप समझिएगा एकदम।
हेलो फ्रेंड्स,
अब देखिए यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे जो मेरा वीडियो प्ले हुआ है नॉर्मली हेलो फ्रेंड से, तो कहाँ से हुआ है, जो लाइनिंग ये दिख रहा है आपको मैं दिखा दूँ, जो ये लाइनिंग है यहाँ से हुआ है स्टार्ट, और जो इधर पार्ट का, जो ये वाला पार्ट का जो वीडियो है ये मेरा अननेसेसरी है, यूज़फुल नहीं है, तो इसको हमको cut करना है। cut क्या करना है, लाइनिंग से लेफ्ट की राइट, लेफ्ट वाला करना है। तो आइए हम बता कैसे करना होता है cut. इसमें आपको ये वीडियो करना है सेलेक्ट, इसी पे आपको टैप करना है। जब टैप करेंगे आपको ये सब सिंबल, ये सब ऑप्शन ओपन होके आ जाएगा गाइज। अब देखिए आपको जब ये यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है कैंची नाम का, कैंची आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, मैं दिखा दूँ आपको। देखिए ये कैंची है, आपको इसी पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे क्या दे रहा है, trim to left of play head, trim to right, split at play head, split and insert freeze frame. चार फीचर्स यहाँ पे देता है ऑप्शन आपको गाइस। अब देखिए यहाँ पे ट्रिम टू लेफ्ट, क्या इस वीडियो का लेफ्ट ट्रिम करना है, राइट ट्रिम करना है, या split करना है, या फिर फ्रीज करना है। तो हमको क्या करना है गाइस, लेफ्ट वाला पार्ट ट्रिम करना है, हमको लेफ्ट वाले पे क्लिक कर देना है, फर्स्ट वाले पे। अब देखिए क्लिक करने के बाद आपको ओके पे ऊपर दिया है ओके का ऑप्शन, इस पे क्लिक कर देना है। अब देखिए अब मैं इसको ओपन कर रहा हूँ।
क्या आप एक ऑनलाइन सेलर हो,
अब देखिए यहाँ पे जो मेरा एग्जैक्ट जो हमको चाहिए वो वहाँ से अब ये वीडियो स्टार्ट हो रहा है। अब देखिए ये कहाँ तक जाता है,
सेलर हो या व्हाट्सएप फेसबुक पर बिजनेस करते हो और
मान लीजिए बीच में मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे, मैं यहाँ से ओपन कर रहा हूँ।
कैसे इसको अलग करता है, कैसे इसको डिफरेंट करता है। तो आइए चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पे।
अब देखिए मान लीजिए ये पूरा पूरा video है, मुझे अब राइट साइड का करना है, इस, मान लीजिए अब हमको राइट साइड का cut करना है, वही काम करना है, इस video पे टैप करना है, ये ऑप्शन आ जाएगा, कैंची पे क्लिक करना है और ट्रिम टू राइट, राइट वाले को क्लिक कर देना है, यहाँ से कर देना है ओके। अब मेरा लेफ़्ट का भी ट्रिम हो गया, राइट का भी ट्रिम हो गया। अब क्या आपको बता रहे हैं, मान लीजिए कोई भी क्लिप बीच में आ गया अननेसेसरी, उसको हमको cut करना है, तो क्या करें गाइस, मैं आपको, मैं आपको बता दूं यहाँ से, जैसे मान लीजिए इसको मैं ओपन कर रहा हूँ।
लॉजिस्टिक्स और I think logistics ये एक प्रीमियम ब्रांड है गाइस।
अब मान लीजिए जो मैं बोल रहा हूँ प्रीमियम, मान लीजिए प्रीमियम निकल गया है गलती से, उसको मुझे cut करना है गाइस, तो क्या करेंगे आप, देखिए यहाँ पे,
I think logistics ये एक प्रीमियम
अब देखिए यहाँ पे यही मैं बोल रहा हूँ प्रीमियम, थोड़ा सा इसको बैक करके आपको इस video पे टैप करना है और उसी कैंची वाले पार्ट में जाना है और यहाँ से करना है split एट प्ले हेड, आपको split करना है। split का मतलब होता है गाइज दो पार्ट में डिवाइड करना, split का मतलब डिवाइड करना। अब देखिए यहाँ पे जो मेरा video एक पार्ट में था, अब यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे अब ये बन गया, देखिए दो पार्ट में, दो पार्ट में बन गया है। एक पार्ट क्या है, यहाँ से मैं दिखा दूँ आपको, देखिए एक पार्ट इधर हो गया, एक पार्ट यहाँ हो गया। अब क्या कर सकते हैं आप, इजीली आप यहाँ पे आप cut कर सकते हैं। अब देखिए मैं आपको दिखा दूँ,
और I think logistics ये एक प्रीमियम
अब देखिए प्रीमियम है तो इसको आप यहाँ से क्लिक करिए, यहाँ जाइए और ट्रिम टू लेफ्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब देखिए अब मैं इसको ओपन कर रहा हूँ।
और I think logistics ये ब्रांड है गाइस। प्रीमियम।
अब देखिए प्रीमियम जो वर्ड था वो मैंने cut कर दिया है, और वो कहाँ पे था, सेंटर में था, बीच में था गाइज। तो आई थिंक आपको ये video समझ में आ गया होगा कैसे आप किसी भी अननेसेसरी वीडियो क्लिप को आप cut कर सकते हैं, चाहे वो लेफ्ट में हो या राइट में हो या फिर सेंटर में हो। सब मिला के आपको एडजस्टमेंट सीखना होगा, सेटिंग सीखना होगा, और ये सब कुछ डिपेंड करेगा प्रैक्टिस पे। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। हम बनाएंगे PART-2, उस पर हम सीखेंगे कैसे आप किसी video में आप इमेज या टेक्स्ट को आप इंसर्ट कर सकते हैं। Thank you so much, thank you so much guys.